Hello friends, welcome wireless IQ classes में। तो दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि अगर आपका SSC GD 2024 में आपका एग्जाम है तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। तो देखो दोस्तों, बहुत लोग कंफ्यूज हो रहे थे कि सर कैसे पढ़ाई करें कैसे न करें, तो और मैंने भी कैसे पढ़ाई की, तो मैं आज आपको सारा ए टू जेड अपना सिस्टम बताऊंगा कि कैसे मैंने पढ़ाई की और कैसे आप बढ़िया स्कोर कर सकते हैं, ऑल इंडिया रैंक आपकी बेस्ट आ सकती है, आपको अच्छी जॉब मिल सकती है। क्योंकि SSC GD बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है अगर आपके पास हाइट और सब कुछ है, क्योंकि बहुत लोग तो इसमें चूक जाते हैं, हाइट 170 उनकी हो ही नहीं पाती है। तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आपको क्या पढ़ाई में कैसे करना चाहिए, कैसे फिर पहले तो आपको एग्जाम पास करना है, पहले फोकस। आप बहुत लोग क्या होता है ना कि SSC GD फॉर्म आगे चलो दौड़ने स्टार्ट करने चलते हैं या कुछ भी करने चलते हैं, तो वो कोई फ़ायदा नहीं, आपका दौड़ने से कोई फ़ायदा नहीं अगर आपका नाम नहीं आया इसमें। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको क्या क्या पढ़ाई ए टू जेड करना है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मेरी ऑल इंडिया रैंक क्या थी और मैंने मुझे कैसे मिली एसएसएफ, ये भी मैं आपको सारी चीज़ बताऊंगा। क्योंकि एसएसएफ की सबसे हाई कट ऑफ जाती है, जो कि SSC GD की टॉपर जो आती है रैंक पे एसएसएफ, तभी आपको एसएसएफ मिल पाएगी। ये बहुत ही आपको ऐसे नहीं मिल पाएगी। मैंने भी आज, आज जो वर्दी मिली है तो ऐसे नहीं मिल पाई, बहुत ही इसके पीछे मेहनत लगा हुआ है। तो पहले इससे पहले बता दूं, अगर आपको SSC GD की कोई बुक चाहिए तो मैं अभी आपको अभी वीडियो स्टार्ट हो जाएगा तो उसको देख सकते हैं आप, वो मंगवा सकते हैं ऑनलाइन या ऑफलाइन। तो अभी आप वीडियो दे-, देखिएगा उसको।
अगर आप भी SSC GD constable 2024 वाली वैकेंसी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए आज मैं एक लेके आया हूं बहुत ही बेस्ट बुक जो है कि है चक्षु पब्लिकेशन की। तो इस बुक में आपको क्या मिलेंगे, 2800 ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे, उसके साथ में आपको 5 सॉल्व पेपर मिलेंगे। तो ये बुक जो है, जो एग्जाम को न्यू पैटर्न को देखते हुए जो 80 क्वेश्चन पेपर, 80 क्वेश्चन आने हैं उसको देखकर बनाई जा रही है, बिल्कुल न्यू पैटर्न पर आधारित बुक है। तो अगर आप लोग SSC GD अपकमिंग वैकेंसी की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों को ये बुक एक बार जरूर परचेस करनी चाहिए। ये बुक आपको ऑनलाइन माध्यम से और ऑफलाइन माध्यम से दोनों तरह से अवेलेबल रहेंगी। तो आप देख सकते हैं इसमें आपको 5 प्रीवियस ईयर के एग्जाम दिए गए हैं, उसके साथ साथ में आपको क्या दिए गए हैं, उसके साथ में आपको हर, हर एक चैप्टर का चारों चैप्टर जो भी English, English और Hindi को ऑप्शनल करके हुए मैथ, रीजनिंग और जीएस सारे चैप्टर से उसमें क्वेश्चन दिए हुए। तो आप लोग एक बार इस बुक को जरूर परचेस करिएगा। चक्षु पब्लिकेशन की स्टडी GUIDE BOOK के साथ साथ अगर आप लोग इसके प्रीवियस ईयर SSC GD के प्रीवियस ईयर एग्जाम और PRACTICE SET जो लेटेस्ट पैटर्न के आपके एग्जाम आने वाला है उस तरीके के अगर आप मॉक टेस्ट ढूंढ रहे हैं तो आप लोगों के लिए ये चक्षु पब्लिकेशन की इनकी जो बुक है ये आप परचेस कर सकते हैं। इसमें आपको 11 सॉल्व पेपर दिए गए हैं, उसके साथ में आपको 20 PRACTICE SET भी दिए गए हैं। तो आप लोग इन दोनों बुक को परचेस करके अपने SSC GD की तैयारी को और भी बेहतरीन बना सकते हैं।
हम्म, तो अब आप लोगों ने देख, देख लिया है, अगर आपको बुक बहुत ही बेस्ट है, क्योंकि अगर आप इसको ऑनलाइन मंगाओगे तो आप बढ़िया इसमें कि सारे क्वेश्चन वाइज दिए हैं तो आप इसमें आराम से बढ़िया से कर सकते हैं। तो ठीक है, फिर आपको मैं सबसे पहले बता रहा हूँ। देखिए सबसे पहले इसमें दोस्तों क्या है, आपको एक तो पहले अपने आप को सब कुछ त्यागना पड़ेगा कि कैसे क्या बाहर घूम रहे हैं, दोस्तों के साथ घूम रहे हैं, ये आपको सबसे पहले त्यागना है। मैंने भी ऐसे बहुत पहले दिन घूमा उमा उधर उधर, तो मेरा कुछ नहीं हुआ पाया। फिर मेरा फिर बहुत डिमोटिवेट हुआ कि कैसे क्या कर रहा हूँ, क्या अपनी लाइफ में ऐसे रहना है ऐसे नहीं रहना है। तो सबसे पहले मैंने पढ़ाई की थोड़ा बड़े इंस्टीट्यूट में, तो ये मेरी सबसे बड़ी फॉल्ट हो गई थी। सबसे पहले मैं बड़े कोचिंग सेंटर पर चला गया तो वहाँ पर मुझे कुछ भी समझ में नहीं आया और ना वो लोग मुझे सही से समझा पाए। तो सबसे पहली गलती आप लोग को ये नहीं करनी है। आपको सबसे पहले छोटे इंस्टीट्यूट में पढ़ाई करनी है ताकि आपका बेस बिल्कुल कंप्लीट हो जाए, तब जाके आपका बढ़िया से सिलेक्शन हो पाएगा। ठीक, सबसे पहला काम ये आपकी मैं स्ट्रेटजी बता रहा हूँ कैसे आपको पढ़ाई करना है। छोटे इंस्टीट्यूट में जाके आप उनको टीचर्स को फॉलो कीजिए, बुक्स को फॉलो कीजिए, सब कुछ वो आपको ए टू जेड बताएंगे। नंबर टू बात, फिर आपको क्या करना है, फिर जैसे जैसे आपका तीन से चार महीना छोटे इंस्टीट्यूट में पढ़ लिया और बढ़िया से आपका थोड़ा समझ में आने लगा मैथ्स रीजनिंग वगैरह, फिर आपको क्या करना है, थोड़े अच्छे कोचिंग सेंटर पर जाना है। फिर उसके बाद फिर आपको ऑनलाइन की तरफ आना है। स्टार्टिंग में आपको ऑनलाइन की तरफ नहीं आना है, नहीं आप बिल्कुल समझ नहीं पाओगे, आपका सिस्टम पूरा बेकार हो जाएगा। तो इतना आप लोग को पहले क्लियर कर दिया है कि पहले छोटे इंस्टीट्यूट जाइए, फिर थोड़ा उससे बड़े, फिर आप ऑनलाइन पे आइए। ऑनलाइन पे आने के बाद आपको बिल्कुल एक ही जगह पर स्थिर रहना है, तभी जाके आपका सिलेक्शन हो पाएगा। तो दोस्तों फिर अब क्या करना है कि आपको 140 नंबर कैसे लाने हैं, क्योंकि वो तो पेपर पे डिपेंड है। और देखिए मेरा स्कोर कार्ड क्या था, मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि मेरा स्कोर कार्ड था 85। कैसे 85? उस टाइम तो दोस्तों 100 का पूर्णांक होता था जब मेरा सिलेक्शन हुआ था 2019 वाली जो भर्ती आई हुई थी, वो सॉरी इक्कीस वाली, 19 वाली मैंने दिया था, उसमें मैं फेल हो गया था। फिजिकल आया था लेकिन फाइनल मेरिट से मैं फेल हो गया था। फिर उस पर क्या हुआ, फिर, फिर बढ़िया से और मेहनत की, चलो अच्छा हुआ फेल हुआ था ना, उसमें मिल जाती B S F C R P F, तो वो वहीं के वहीं रह जाता। फिर मैंने अपने आप को समझाया, फिर मैंने अपने आप को बहुत ही बेस्ट पढ़ाई की, तब जाके मुझे आप जब आपके सामने मैं बैठा हुआ हूँ। ऐसा सब ये आपकी बढ़िया दिल्ली में रहती है, आपको बस जॉब है ये, इतना बस क्लियर हो गई। फिर आपको क्या करना है, वो क्लियर हो गई ना। फिर, फिर आपको मैंने बताया था कि अब आपको फिर कोच-, कोचिंग में चले जाना है। फिर आपका स्कोर कार्ड जो अब आपका पूर्णांक है वो आपका हो गया है 160 नंबर का। तब जाके इस बार कट ऑफ ऐसा सबकी एक सौ अड़तालीस उनचास चली गई। तो सोचिए कितनी हाई कट ऑफ है, 93% 4% के अप्रॉक्स। मेरी तो उस टाइम 85 गई थी, लेकिन उस टाइम पेपर का लेवल बहुत ही हाई था। इस बार भी संभावना है कि पेपर लेवल हाई रहने का, क्योंकि कट ऑफ बहुत ही हाई जा रही है, तो वो लोग जानबूझ के पेपर हाई करेंगे, क्योंकि अगर कट ऑफ हाई जाती है तो लोग कहते हैं कि पेपर लीक हुआ है, चीट हुआ है। तो चीट नहीं होता है। आज की डेट में क्या है, पढ़ाई इतनी हाई फाई हो गई है। तो अब आपको क्या करना है, ऐसे मैंने बता दिया पहले कोचिंग के बारे में, फिर आपको ऑनलाइन पे आना है, एक जगह पर स्थिर रहना है, आराम से आपको पढ़ाई करना है। भूल जाइए कि कुछ दिन छः महीने मैं गारंटी लेता हूँ आपका SSC GD का एग्ज़ाम निकल जाएगा, अगर आपने पहले से दो तीन महीने से पढ़ाई कर रहे हैं। पहले आप अपना बेस मजबूत कीजिएगा, फिर उसके बाद अपना क्लियर सब कुछ करना है। हंड्रेड परसेंट आपका इस बार सिलेक्शन हो जाएगा। 2024 में जो वैकेंसीज हैं, 2023 के जो एंड में आ रही हैं, फरवरी में आपका एग्ज़ाम भी होने वाला है। इतना क्लियर हो गया। अगर आपको वर्दी चाहिए तो आपको जी जान आपको झोंकना पड़ेगा। सबसे पहले तो आप अपने आप को, अगर आप अपने आप से नहीं पढ़ाई कर रहे हैं तो फिर कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि क्या होता है कि चलो पढ़ रहे हैं पढ़ रहे हैं आठ घंटे, लेकिन अगर आप अपने दिल से पढ़ोगे, अपने दिमाग से सब कुछ बिल्कुल अपने आप को झोंक दोगे, तभी आपका सिलेक्शन हो पाएगा, वरना तो पढ़ते हैं फॉर्म पचास लाख, सिलेक्शन होता है केवल पचास हज़ार का। सोचो कितना, पचास लाख, उनचास लाख पचास हज़ार लोग बाहर हो जाएंगे इस बार की भर्ती में। तो आपको बस इतना, अगर आपको माँ बाप का सपना पूरा करना है तो अब आपको बेस्ट अपना पढ़ाई करना है। तो ये मत सोचिएगा कि पहली बात तो क्या होता है, आज की डेट में बहुत बेकार सिस्टम चलने लगे हैं, रील्स वगैरह इस यूट्यूब पर, तो ये देखने से बहुत ही सबको डिमोटिवेट होता है और ये मतलब पढ़ाई को बिल्कुल बेकार कर देता है ये। तो ये आपको बिल्कुल से दूर रहना है। तो अब आप बिल्कुल क्लियर हो गए हैं। मेरा स्कोर कार्ड 85 में बता दें, मेरी ऑल इंडिया रैंक थी दो सौ छाछठ, तब जाके मुझे ऐसा सब मिल पाई है। मैं यूपी का रहने वाला हूँ, तो आप लोग कमेंट करिएगा आप किस स्टेट के हैं। अगर आप यूपी राजस्थान वगैरह के हैं तो आपको बहुत ही मेहनत करनी पड़ेगी। इसमें कट ऑफ बहुत ही हाई जाती है, बिहार, एमपी, यूपी, उत्तराखंड, हरियाणा, ये सब बहुत ही हाई कट ऑफ जाने वाले राज्य हैं। अगर आप थोड़े महाराष्ट्र या तमिलनाडु उस राज्य के हैं तो वहाँ कट ऑफ थोड़ी कम जाती है। तो अगर आप यहाँ के हैं तो आपको भरपूर मेहनत करनी पड़ेगी। आपको ऐसे सब पाना है तो पाना है। N C B, N C B है, लेकिन एन सी बी सैलरी कम है, वो लेवल वन की जॉब है। तो इतना समझ गए होंगे, क्लियर हो गए हो गए। अब बिल्कुल झोंक देना है अपने आप को, आज से जी जान लगा दीजिए, हंड्रेड परसेंट आपका सिलेक्शन हो जाएगा। और आपके पास अगर आपको सोचना है कि चलो एक जॉब मिल जाए फिर उसके बाद दूसरी जॉब करनी है, तो आपको ऐसे सब सबसे बेस्ट है। आपके पास बहुत टाइम मिल जाएगा दिल्ली में, ज़्यादा इसकी ड्यूटी आवर्स भी कम है, तो आपको भरपूर मेहनत करनी है और उसके आगे भी आपको एस I S I बनना है, तो आप उससे इस जॉब से आप एस I बन सकते हैं। लेकिन और दूसरी फोर्सों में क्या है, थोड़ा टाइम कम मिलता है, मिलने वाले तो मिलते हैं। मेरा एक जानने वाला है, वो I T B P में कांस्टेबल था 2015 में, आज उसका 2023 में यू पी एस I बन गया है। तो देखिए दोस्तों, पंद्रह से आठ, तो आठ साल लग गए उसको। तो ये मत सोचिए कि मुझे असम राइफल मिल गई, वो मिल गई, छोड़ दूँ, तो कोई फ़ायदा नहीं छोड़ने से। आपको बढ़िया से उसकी सैलरी भी मिल जाएगी, आपको आपके ऊपर एक माइंड प्रेशर कम हो जाएगा। तो आपको भले पाँच से छः साल लग जाए ऐसा ही बनने में, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, आप जॉब करिए। बहुत कहते हैं कि नहीं वो जॉब मत करो, बेकार है ये है, तो आप उसके चक्कर में मत रहिए। तो इतना क्लियर हो गया। अब आपको बिल्कुल बढ़िया से पढ़ना है, सब कुछ बता दिया मैंने पहले कैसे पढ़ना है कैसे नहीं पढ़ना है। फिर क्या है, मॉक टेस्ट सबसे बड़ी बात है। मॉक टेस्ट में क्या करना है, जैसे मॉक टेस्ट आपने लगाया जो गलत होता है उसको देखिए, ये मत सोचिए कि मॉक टेस्ट लगा लिया मेरा काम क्लियर हो गया, वो आपको कोई फ़ायदा नहीं है। मॉक टेस्ट लगाने के बाद आपको एनालिसिस बहुत ही बेस्ट तरीके से करना है। जैसे मैथ्स में जो गलत हुआ उसको लिखिए कॉपी पर, कॉपी भरिए, ये मत पेज मत बचाइए कि बहुत होता है कि चलो अरे क्या फ़ायदा लिखने से, कोई फिर भूल जाओगे। लिखने से बहुत याद रहता है। मैथ्स को अलग लिखिए, वो क्वेश्चन उसको दोबारा लगाइए, तिबारा लगाइए, यकीन मानिए आप हंड्रेड परसेंट सेलेक्ट हो जाओगे। जीएस है उसको अलग से लिखिए, उस जीएस को जैसे आपका जब एग्ज़ाम आ जाएगा ये आपको तब बताऊंगा, लेकिन चलो बता देता हूँ। जब जीएस का क्या है, जो पेपर एनालिसिस आता है, आप उस जीएस के क्वेश्चन को लिखिए और उस जीएस के क्वेश्चन को ही आप सिविल सर्च करिए यूट्यूब पे, उससे सारे रिलेटेड क्वेश्चन मिल जाएंगे। तो हंड्रेड परसेंट आपको एग्जाम वही पूछता है जो पहली शिफ्ट में पूछता है। तो जीएस का सबसे बेस्ट प्रॉपर यही होता है। और रीजनिंग में आपको जो एनालिसिस में गलत हुआ है टेस्ट में, आप उसको लिखिए अलग से और उसको देखिए पाँच से छः बार, है यकीन मानोगे आप वो क्वेश्चन आपको बढ़िया तरीके से याद हो जाएगा, माइंड में फिट हो जाएगा कैसे आपको करना है। और रही बात Hindi की, तो Hindi इसमें ज़्यादा टफ नहीं पूछता है, वो सब संज्ञा सर्वनाम वगैरह नहीं पूछता है, नॉर्मल Hindi रहती है इसमें।
वो आप हंड्रेड परसेंट पूरे कर लोगे तो आपके आराम से 130 नंबर, 135 नंबर 110 परसेंट बन जाएंगे। तो इतने क्लियर हो गया, सब कुछ बता दिया मैंने अपना सिस्टम। तो आप लोग बहुत ही बेस्ट तरीके से पढ़ाई करना है। ओके फिर थैंक यू, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। और मैंने सब कुछ वीडियो बना दिया है, आप वो जाके प्रीवियस ईयर्स वाले देख सकते हैं। Okay thank you.